हेलो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा 3 की पुस्तक संस्कृत पीयूषम को, जिसमें हम पढ़ेंगे सप्तमः पाठः। सप्तमः पाठः है चित्रम पाठ 5। तो चलिए पढ़ते हैं। बालकः किम करोति? बालक क्या करता है? बालकः पठति। बालक पढ़ता है। बालकाः किम कुर्वन्ति? दो से अधिक बालक क्या करते हैं? बालकाः पठन्ति। दो से अधिक बालक पढ़ते हैं। बालिका किम करोति? लड़की क्या करती है? बालिका लिखति। लड़की लिखती है। बालिकाः किम कुर्वन्ति? दो से अधिक लड़कियां क्या करती हैं? बालिकाः लिखन्ति। दो से अधिक लड़कियां लिखती हैं। बालाः किम करोति? बच्चा क्या करता है? बालाः हसति। बच्चा हंसता है। बालाः किम कुर्वन्ति? दो से अधिक बच्चे क्या करते हैं? बालाः हसन्ति। दो से अधिक बच्चे हंसते हैं। प्रश्न एक, वाक्यों को पढ़िए। छात्रः पठति। छात्र पढ़ता है। वानरः खादति। बंदर खाता है। गजः चलति। हाथी चलती है। बालिका गच्छति। लड़की जाती है। प्रश्न एक, चित्र के अनुसार सही क्रिया को छांट कर नीचे लिखिए। लिखति, लिखन्ति, पठति, चलति। बालकः लिखति। महिलाः लिखन्ति। पुरुषः पठति। गजः चलति। प्रश्न दो, कोष्ठक में दी गई क्रियाओं में ते जोड़कर वाक्य पूरा कीजिए। जैसे बालकः पठति, क बालः हसति, ख बालिका लिखति, ग छात्रः खादति। प्रश्न तीन, चित्र को देखकर उचित शब्दों का चयन करते हुए वाक्य बनाइए। सूर्य, नौका, जनाः, खगः। क नौका तरति, ख सूर्यः उदयति, ग खगः कूजति, घ जनाः भ्रमन्ति। शब्दार्थ। करोति का अर्थ होगा करता या करती है। पठन्ति का अर्थ होगा पढ़ते या पति है। बालः का अर्थ होगा बच्चा। हसति का अर्थ होगा हंसता या हंसती है। गजः का अर्थ होगा हाथी। खगः का अर्थ होगा पक्षी। जनाः का अर्थ होगा बहुत से लोग।